हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। और आज के वीडियो में कुछ अलग है, ये आपको बहुत पसंद आने वाला है वीडियो और आप इसे देखते ही तुरंत बनाने की सोचेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने patta gobhi ली है और ये देखिए इस तरीके से इनको बना लेंगे ब्रेड के आकार में। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने एक फूल है जो patta gobhi का लिया है और इनके पत्ते को निकालेंगे। यहाँ पर देखिए यहाँ पर है दो हरी मिर्ची, धनिया पत्ती, टमाटर, प्याज, अदरक का एक इंच टुकड़ा और दो तीन लहसुन की कलियाँ। तो यहाँ पर देखिए पत्ते हैं जो मैंने इनको इस तरीके से निकाल लिया है। इनको आप आराम से निकालिए ताकि ये टूटे ना। अगर कोई पत्ता टूट गया तो उसे फेंक दीजिए या बाद में यूज कर लीजिए। और इनके पीछे से जो ये मोटे साइड से इसे चाकू से छील लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रखी है, उसमें मैंने थोड़े से मटर डाल दिए हैं ताकि ये भी बॉईल हो जाए। और यहाँ पर ये पत्ते डाल दिए हैं, इन्हें तीन से चार मिनट के लिए उबाल लेंगे पत्तों को। तब तक ये उबल रहे साथ ही साथ और तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन लिया, उसमें तेल डाला है। यहाँ पर थोड़ी सी मैंने राई डाल दी है, आधा टीस्पून आधा टीस्पून जीरा डाल दिया है और इन्हें अच्छे से तड़कने देते हैं। साथ ही मैंने इसमें हींग डाल दी है और यहाँ पर अदरक और लहसुन है जो बारीक कटा हुआ वो भी डाल लेते हैं और इनको अच्छे से पका लेंगे। साथ ही है जो प्याज डाल दिया है, इसे भी अच्छे से पकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए। और यहाँ पर आप आप सब्जियाँ हैं जो अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कोई भी सब्ज़ी आप इसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पर ये देखिए अच्छे से उबल गए हैं तीन चार मिनट के अंदर ही और इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। पहले पत्ते निकाल लिए हैं मैंने और मटर है जो उनमें थोड़ा सा कच्चापन रह गया उनको उबलने देते हैं। और यहाँ पर प्याज है जो ये भी भून चुका था और मैंने इसमें टमाटर और मिर्च है जो कटी हुई वो भी डाल दी है और इन्हें भी पका लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। यहाँ पर मैंने नमक का यूज कर लिया है आधा टीस्पून स्वाद के रिकॉर्डिंग। यहाँ पर मैं दो आलू है जो उसका यूज करूँगी, उसके हिसाब से मैंने नमक डाला है। और यहाँ पर ये मटर है जो ये भी बॉईल हो गए हैं, ये भी डाल दिए मैंने। और दो आलू हैं जो मैंने बारीक टुकड़ों में तोड़ लिया है और अब इन्हें चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दबा लेंगे इनको अच्छे से। और यहाँ पर कुछ मसाले और ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने हल्दी पाउडर डाला है, मिर्च पाउडर और ये मसाले हैं जो अपने हिसाब से डालिए। मैंने इसमें दो आलू डाले हैं और आप आलू ज़्यादा डाल रहे हैं तो ज़्यादा मसाले यूज कीजिए। और यहाँ पर मैंने देगी मिर्च भी डाली है कलर के लिए, जो तीखी कम होती है। और इन्हें दबा दबा कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो एक आधा टुकड़ा रह गया आलू का वो भी टूट जाएगा। और बाद में मैंने धनिया पत्ती डाल दी है और इन्हें भी अच्छे से मिक्स करके साइड में रख देते हैं। और तब तक आलू की वो जो बनाया है पिट्ठी वो तैयार होती है, तब तक यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया है, नमक डाल दिया है और यहाँ पर मिर्च डाला है आधा टीस्पून और हल्दी पाउडर डाला है। जैसे ब्रेड बनाते हैं तब बेसन का घोल बनाते हैं उस तरीके से यहाँ पर बना लेंगे। थोड़ी सी अजवाइन है जो वो डाल दी है मैंने और इसका थोड़ा बैटर है जो ये इस तरीके से रखना है। देखिए मैंने इस तरीके से रखा है, ये थोड़ा सा मोटी लेयर में रखना है इसको। और यहाँ पर मैंने अच्छे से घोल लिया है बेसन भी और ये एक पत्ता उठाया मैंने और ये देखिए एक चम्मच रखा और इस तरीके से बनाने हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं एक फिर से बनाकर दिखा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर एक पत्ता इस तरीके से आप उल्टी सीधी कोई भी साइड से रख सकते हैं पत्ते को। और ये थोड़ा उबालते हैं तो ये कोई साइड साइड से टूट जाता है, तो पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से आप रखिए और फिर से फोल्ड कीजिए और यहाँ पर साइड से इस तरीके से मोड़ना है और फिर से आप इसे इस तरीके से रोल बना दीजिए। तो सभी पत्ते हैं जो इस तरीके से बना लेंगे। और ये देखिए अच्छे से इस तरीके से आप इसको इस तरीके से बना लेने हैं। तो ये बहुत टेस्टी नाश्ता बनता है, आप इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत बहुत टेस्टी लगता है इस तरीके से। और ये देखिए यहाँ पर सभी को इस तरीके से बना लेंगे। यहाँ पर मैंने ये देखिए बना लिए हैं। और यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने ऑयल रखा है गर्म होने के लिए। इसे फुल फ्लेम पे इसे मैंने अच्छे से गर्म कर लिया। और ये देखिए इस तरीके से बेसन में जैसे ब्रेड बनाते हैं उस तरीके से डुबोकर इस तरीके से डाल दिए मैंने। यहाँ पर चार डाले हैं और ये देखिए अच्छे से सिक गए हैं और इन्हें पलट लेते हैं। तो ये इन्हें आराम से जितने आ जाए उतने ही डालिए। मैंने इसमें चार डाले हैं और इन्हें अच्छे से पका लेंगे। और आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक कर दीजिए। और ये देखिए अच्छे से सिक गए हैं और इन्हें अब निकाल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक पेपर लिया, उसके ऊपर निकाल लिया ताकि एक्स्ट्रा ऑयल है जो निकल जाए। और यहाँ पर फिर से डाल देते हैं। और ये देखिए इस तरीके से बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये patta gobhi की एक नई रेसिपी है ये, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और यहाँ पर देखिए फिर से हैं जो चार और डाल दिए मैंने और ये भी बिल्कुल अच्छी तरीके से सीख गए हैं। तो ये छोटा सा वीडियो है, पसंद आता है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए कैसा लगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप इसे किसी भी चीज़ के।